दोस्तों, कभी-कभी हम लोगों को ज़रूरत पड़ जाता है कि किसी image को, image में अगर कोई टेक्स्ट लिखा हुआ है या फिर पीडीएफ फाइल हो गए या किसी बुक को आप कैमरे से कैप्चर कर रहे हैं टेक्स्ट को, उसे आप convert करना चाह रहे हैं कि वर्ड में मैं उसे एडिट कर सकूं, टाइपिंग कर सकूं, या फिर कोई किसी बुक्स में हिंदी फ़ॉन्ट्स है या इंग्लिश है या बंगाली फ़ॉन्ट्स है, उसे आप मोबाइल स्क्रीन से कैप्चर करके आप वर्ड में लेना चाहते हैं, तो काफ़ी आसान तरीका है जो मैं इस Video के माध्यम से आप लोग को बताने वाला हूँ। आप अगर ब्लॉगर है, आप ब्लॉगिंग करना चाह रहे हैं, किसी बुक के टेक्स्ट को आप कॉपी करके उसे एडिट करके फिर पब्लिश करना चाहते हैं अपने वेबसाइट में, तो इस चीज़, इस सेटिंग जो मैं बताने वाला हूँ इसे आप आसानी से कर सकते हैं, आपको कोई परेशानी नहीं। बड़ा सिंपल सा मेथड है। इसके लिए कोई ऐसा खास सॉफ्टवेयर भी नहीं चाहिए, कोई ऐसा प्रीमियम वर्जन भी नहीं है जिसमें आपको पेमेंट करना पड़ जाए। ऐसे वेबसाइट में आप जाएंगे तो हज़ारों आपको ऐसा सॉफ्टवेयर या ऐसा convert वेबसाइट आपको मिल जाएगा जिसमें आप image डाल के convert कर सकते हैं, पर उन सभी में सही से image convert नहीं होता है, या फिर सही से आप लोगों को बता नहीं जाएगा, कुछ convert कर देता है, बाकी के लिए पेमेंट मांगता है। तो वैसा नहीं है, इसमें आप अच्छे तरीके से 90 टू 95% image को टेक्स्ट में convert कर देगा। फिर आप उसे स्टडी करके, करेक्शन करके, एडिट करके आप उसे कहीं भी यूज कर सकते हैं। तो चलिए डेस्कटॉप स्क्रीन पे मैं आप लोगों को उसमें क्लियरली बता दूंगा। और एक Video मैंने बनाया है कि आप कैसे Video को आप टेक्स्ट में convert, convert कर सकते हैं, मतलब वीडियो स्पीच को या फिर आप माइक से बोल रहे हैं उसे कैसे टेक्स्ट में convert कर सकते हैं, चाहे हिंदी हो या इंग्लिश हो। आप यूट्यूब के Video को भी कैसे टेक्स्ट में ला सकते हैं, उसके लिए भी मैंने Video बनाया, तो आप डिस्क्रिप्शन में चेक कर सकते हैं, उसका लिंक मैं दे दूंगा, या फिर मेरे चैनल में आप प्लेलिस्ट में जाकर आप देख सकते हैं। तो इसी तरीके का Video मैं लाता रहता हूं आप लोगों के सामने। सो गाइस, अगर आपने मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया, आप अगर नए हैं तो प्लीज़ Subscribe कर लीजिए और बेल Icon को भी दबा दीजिए, ताकि इसी तरह का नॉलेजेबल Video मैं आप लोगों के सामने लेते आता रहता हूं और आप लोगों को Notification मिल जाए। तो गाइस चलिए कंप्यूटर स्क्रीन पे।
तो आगे हम अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे, तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि मैं कौन सा कौन सा फाइल लेकर रखा हूँ जिसे हम अभी टेक्स्ट पे convert करेंगे। तो ये देख लीजिए, मैं एक हिंदी का image फाइल लेकर रखा हूँ और एक इंग्लिश का image फाइल है और एक पीडीएफ ले रखा हूँ। ये हिंदी का पीडीएफ है, आप इंग्लिश का भी पीडीएफ ले सकते हैं। ये मैंने एक टेक्स्ट बुक को image बनाकर उसे पीडीएफ में convert करके लिया हूँ। अगर आपको ऐसा अगर Video चाहिए कि किसी भी बुक को अगर आप पीडीएफ में लेके फिर उसे टेक्स्ट में convert करना चाहते हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर दीजिए, मैं वो Video बना के उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो उसमें आपको अच्छे से समझ में आएगा कि किसी भी बुक का आप उसे image में convert करके फिर उसे पीडीएफ convert करके फिर उसे आप टेक्स्ट में ला सकते हैं, जो आप वर्ड में आप उसे एडिट भी कर सकते हैं आसानी से। तो फिलहाल मैंने ये तीन ले रखा हूँ, तीनों को मैं अभी image बना के दिखाऊंगा आपको। तो image के लिए सबसे पहले आप जाइए यहाँ पे गूगल खोल लीजिए। ये एकदम फ्री है, हाँ, गूगल ड्राइव से मैं यूज़ करूँगा। गूगल ड्राइव, ड्राइव यहाँ पे टाइप कर लीजिए। अगर ड्राइव का अकाउंट नहीं है तो कोई बड़ी बात नहीं है, नॉर्मली जीमेल अकाउंट से ही ड्राइव अकाउंट ऑटोमेटिक क्रिएट हो जाता है। आप ड्राइव गूगल टाइप कर लीजिए, फिर उसे ओपन करिए, पहला वाला लिंक जो है। तो यह क्या है कि आपके जीमेल अकाउंट से ही ये ड्राइव जो है गूगल का ही सर्विस से खुल जाएगा। तो फ्री है, इसमें कोई पेमेंट का ज़रूरत नहीं पड़ता है। वैसे तो बहुत सारा आप गूगल में सर्च करेंगे तो image to text convert या PDF to text convert, बहुत सारा वेबसाइट मिल जाएगा, बहुत सारे सॉफ्टवेयर्स मिल जाएंगे, पर कहीं भी सही से काम नहीं होता है। बहुत सारे ऐड ऐड आ जाते हैं, डिस्टर्ब होता है, या फिर पेमेंट देने के लिए बोलते हैं वहाँ पे, तो मुश्किल होता है। और एक्यूरेट convert करके भी नहीं देता है। पर ये जो है गूगल ड्राइव पे आप जब convert करेंगे image को तो ये हंड्रेड परसेंट पूरा image जो है सही तरीके से convert करेगा। सिर्फ ये है कि आप जो भी image और पीडीएफ लेंगे तो image जो है ना क्लियर होना चाहिए, तो उसे गूगल ड्राइव रीड करके टेक्स्ट में convert करेगा। तो इसके लिए मुझे क्या करना है, सबसे पहले गूगल ड्राइव ओपन हो चुका है, फिर यहाँ पे मुझे वो अपलोड करना होगा। तो आप सिंपली इसे क्लिक करिए, क्लिक करके अब ड्रैग करके इस पर ड्रॉप कर दीजिए। तो यहाँ पे देख लीजिए ये अपलोड हो जाएगा। ये अपलोड हो गया, अपलोड होते ही यहाँ पे आ गया। ठीक उसी तरह अब बाकी का भी कर लीजिए। मैं ये दोनों को भी यहाँ से ड्रैग करके यहाँ ड्रॉप करता हूँ, ये अपलोड हो जाएगा। तीनों अपलोड हो चुका है। उसके बाद आपको क्या करना है, एकदम सिंपल मेथड है। पहले मैं ये हिंदी वाला image को ले लेता हूँ, इसे आप राइट क्लिक करिए, ओपन विथ गूगल डॉक्स, इस वाले ऑप्शन में आपको जाना है। इस पर राइट क्लिक करके ओपन विथ गूगल डॉक्स, जैसे ही आप इसे क्लिक करेंगे ये क्या है, आपके image को रीड करेगा और उसको टेक्स्ट में convert करेगा। तो ये convert हो चुका है। देखिए पहला जो है ये है image, जिसे हम लोगों ने हिंदी टेक्स्ट में convert किया। उसके बाद आप देखिए ये जो है ये टेक्स्ट convert हो चुका है। इस टेक्स्ट को मैं यहाँ से लेके यहाँ तक कॉपी कर लेता हूँ। कॉपी करके आप इसे वर्ड खोलिए, वर्ड में पेस्ट करिए।
देखिए आप इसे मैच करके देख सकते हैं, जो हम लोगों ने जो image convert किया है वो image से ये मिलता जुलता है या नहीं। ये एक्यूरेट convert होकर ये वर्ड में हम लोगों ने टेक्स्ट में इसे लिया। बाकी इसमें आप जितना भी एडिट करना चाहते हैं, जो भी सेटिंग्स है आप आसानी से कर सकते हैं। आप फ़ॉन्ट चेंज कर लीजिए, हिंदी का जो भी फ़ॉन्ट है आप उस फ़ॉन्ट में इसे ले आइए। टेक्स्ट का साइज आप चेंज कर दीजिए, अलाइनमेंट आप बदलिए, टेक्स्ट का कलर बदलिए। देखिए ये पूरा का पूरा टेक्स्ट में हो चुका है, आप इसे पूरा एडिट कर सकते हैं। आप अपने लैपटॉप से, लैपटॉप स्क्रीन पे आप यहाँ जाकर इस सेटिंग में जाकर आप ये हिंदी ऑप्शन पे भी जाकर, यहाँ जैसे हिंदी फोनिक ऑप्शन है, यहाँ पे जाकर आप इसे एडिट भी कर सकते हैं, जो भी लिखना है। आज को अगर हटा हटा देता हूँ, उसके जगह आप फिर से लिखिए, आप पूरा एडिट कर सकते हैं। अगर ये हिंदी ऑप्शन आपके लैपटॉप में नहीं आ रहा है तो इसके लिए मैं एक Video बनाया हूँ, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा, आप वहाँ जाके आप इसे चेक कर सकते हैं। तो ये आप वहाँ पे उस Video के हिसाब से आप यह सेटिंग कर सकते हैं अपने लैपटॉप में, तो आप भी हिंदी में अच्छे से टाइप कर सकते हैं। तो अभी मैं नेक्स्ट दिखा देता हूँ, इसे मैं क्लोज कर देता हूँ। अब जैसे ही उसे हिंदी में convert करेंगे तो एक डॉक्स यहाँ पे नया फाइल भी क्रिएट हो जाता है। अब यहाँ से क्लिक करेंगे तो फिर से आपको टेक्स्ट मिल जाएगा। अभी मैं इंग्लिश वाला देखता हूँ, इसे भी आप राइट क्लिक करिए, ओपन विथ गूगल डॉक्स, ये convert हो रहा है। देखिए ये हम लोगों का image है जिसे हम लोगों ने टेक्स्ट पे convert किया, और ये है text, same to same convert होकर आ चुका है टेक्स्ट। अब इसे मैं कॉपी कर लेता हूँ, कॉपी करके फिर मैं इसे वर्ड में ले आता हूँ। देखिए सेम टू सेम convert हो गया। ये बहुत ही अच्छा टूल्स है गूगल का, मैं लगभग बहुत ही ज़्यादा यूज करता हूँ इस टूल्स का। तो मैं सोचा काफ़ी काफ़ी यूज़फुल टूल्स है तो आप लोगों को भी बता दूँ, आप लोग भी, आप लोगों का भी काफ़ी हेल्प हो जाएगा इस टूल्स की मदद से। फिर आप इसे एडिट करिए, सेटिंग करिए, जो भी जैसे भी करना है आप कर सकते हैं। ठीक उसी तरह आप PDF को भी ले लीजिए ऐसे ही, क्योंकि एक पेज अगर है तो हम उसे image में कर सकते हैं, पर अगर आपके पास का, काफ़ी सारे पेज है तो आप कितना सारा image बना बना के आप उसे convert करेंगे। तो आपको क्या करना है, सारे image को PDF में convert करके फिर आप उसे डायरेक्टली पूरा पेज ही आप convert कर सकते हैं टेक्स्ट में। तो इसका भी मैं Video लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा कि कैसे आप 10, 15, 20, 50 आप इमेजेस को PDF में convert करके फिर उसे टेक्स्ट में कैसे एक साथ convert कर सकते हैं।
आप Video को ज़रूर लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि इसी तरह का और भी Video आप लोगों को मिलते रहेगा। तो ये जो पीडीएफ है, ये पीडीएफ है, इसे भी मैं same open with Google Docs करूँगा। पीडीएफ convert होने में थोड़ा टाइम लगता है, पर पूरा का पूरा convert, देखिए पूरा का पूरा convert हो गया। ये पीडीएफ है इसलिए यहाँ पे ऊपर कोई image शो नहीं करेगा, पर ये पूरा पीडीएफ है। अभी मैं इसे डायरेक्टली कंट्रोल ए देकर कॉपी ऑल सेलेक्ट करके कॉपी कर लेता हूँ, फिर उसे वर्ड में ले जाकर पेस्ट कर देता हूँ। फिर मैं तो यहाँ पे सेटिंग कर देता हूँ फॉन्ट का। देख लीजिए पूरा का पूरा सेम टू सेम convert हो गया। पूरा convert होने के बाद भी आप अच्छे तरीके से रीड कर लीजिएगा। हो सकता है कभी कुछ मिस्टेक हो, कुछ टेक्स्ट गूगल ड्राइव में अगर उसे रीड नहीं कर सके तो उसे किसी और टेक्स्ट में convert कर देगा, तो इसलिए आप पूरा अच्छे से रीड कर लीजिएगा। कहीं भी कोई छोटा मोटा मिस्टेक होगा तो आप उसे चेंज कर लीजिए। वैसे मिस्टेक अगर आपका image क्लियर है तो ऑलमोस्ट 90% से 95% तक ये सही कैलकुलेट करके convert करता है। अगर image में कुछ मिस्टेक है, मतलब प्रॉब्लम या फिर image ब्लर आया है या सही नहीं आया, टेक्स्ट सही से फोकस नहीं हो रहा है, तो क्या होगा कि इसे वो उस टेक्स्ट को हो सकता है ये रीड ना कर पाए और उसे किसी और ही वर्ड में convert कर दे। तो इसीलिए convert होने के बाद भी आप उसे अच्छे से पढ़िएगा। तो ये कुछ ऑप्शन है, उम्मीद है कि आपको बहुत ही हेल्प हुआ होगा इस ऑप्शन से। आप टेक्स्ट image पीडीएफ convert कर सकते हैं, हिंदी हो या फिर जो भी गूगल ड्राइव सपोर्ट करता है उस लैंग्वेज में आप इसे convert कर सकते हैं। तो Video को प्लीज़ लाइक करिए अगर अच्छा लगा तो, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। आगे भी इसी तरह का Video आपको और भी मिलता रहेगा।
तो यह था आज का Video. तो गाइस आप लोगों को कैसा Video लगा ये Video देखकर प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइए। अगर आप लोगों को कुछ मदद हुआ, कुछ हेल्प हुआ इस सेटिंग्स से, सेटिंग्स के ज़रिए, तो आप कमेंट ज़रूर करिए और Video को ज़रूर से लाइक कर दीजिए। और अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप सब्सक्राइब भी कर लीजिए, क्योंकि इसी तरह का Video मैं हमेशा आप लोगों के लिए लाता रहता हूँ। तो आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।